वटक, 30 सेकंड में खबर, डाउनलोड कीजिए तक एप जिसको लेकर टिक्टो का एखलान किया जाएगा, हाना कि स्टीटो के संक्या तक रीबन 100 से उपर हो सकती है, जिसको मायवती अपने जनम दिन पर जारी करेंगे, जिस तरीके से मायवती समय मैदान में है, चूकि डिजिटल है, पूरी तरीके से कोई रैली नहीं हो रही है, ऐ से में कल एक और प्लान बड़ा लांग होगा, जिसमें कहा जाएगा कि HD, रैली और HD समवाद भी मायवती कल से शुरू कर रही है, जिसको लेकर कारिकरताओं में काफी जोस भी है, बताया जा रहा है कि कल से जो मायवती की प्रेस कॉन्फरेंस होगी, वो कुसको भी पूरी तरीके से हाई डेफिनेशन HD में होगी, और जिसको कारिकरताओं तक पहुंचाया जाएगा, कल मायवती को सुनने के लिए प्रेस के अलग-अलग जिले में LED लगाई जाएंगी, LCD लगाई जाएंगी, जिसमें कारिकरता मायवती को सुन पाएंगे, और कल साफ तोरते ये व जिदान सवा में चुना हो है, तो कि महत पूर कल का दिन है, BSP के लिए, कल BSP जिस तरीके से लोगों के लिए अपना दिन ये रखती है, और एक बुक को लाँच करती है, जिसमें उनके जीवन का संगर्स और काशी नाम जी के ने जिसना काम किया, उसको लेकर संगर्स की गा पूरे प्रदेश में लोगों की मदद करते हैं, अलग-अलग जगे पे उनकी सहायता करते हैं, और इस तरीके से BSP की चीफ का ये जनम दिन मनाया जाता है, तो कल ये बहुजन समाज पार्टी के लिए बहुत अहम दिन होने वाला है, जिसमें सबसे पहले वो टिकेटों का अलान करेंगी जिसमें पश्चिमी उत्तर प्रदेश यानि की पहला फेज है विधान सबा चुनाओं का वो शुरू हो रहा उसमें और दूसरे फेज को लेकर दो फेजों के टिकेट कहीं ना कहीं पूरी तरीके से फाइल की जाएंगी, बड़ी बात मानते हैं इसे कि मायावती के बस्पा कारेलेकराज पूरी तरीके से तैयारी की गई है और कारेकरताओं को पूरा संदेश देने के लिए हर जिले में और उनके पार्टी ऑफिसेस में LED स्क्रीन्स लगा के कल मायावती को उनके कारेकरता नेता और उनके इंचार्ज सुन पाएंगे तो जिस में सबसे एहम होगा टिकटो की डिकलेरेशन होगा और एच डी रैली की शुरुआत होगी जो की जा रही है अलाकि बुक लांच और उसके बाद जो सफर नामा है पूरा वह भी कारेकरताओं को कल बुक के रूप में सौपा जाता है लगनों से आशी शुरुआत तो यूप तक